नमस्कार दोस्तों मैं हूँ दिपंकर भटाचार जी आपके दोस्त आपका हमसफर फिर से एक बार चैनल मेड इन इंडिया पे आप सभी को स्वागत है दोस्तों आज मैं बहुत दिन बाद आप लोगों के सामने वीडियो पे आ रहा हूँ आज हम लोग एक सैंडल का एक बहुत ही सीक्रेट फॉर्मूलेशन के उपर डिसकस करेंगे लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों के साथ मेरा कुछ बात शेयर करना चाहता हूँ दोस्तों मैं इतना दिनों तक कुछ विशय के उपर स्टाडी कर रहा था और दोस्तों यह मेरा जो स्टाडी था यह परफ्यूब के उपर भी था और यूट्यूब के उपर भी था मैं एक one kind of research work continue कर रहा था इसी दिए इतना दिनों तक मैं वीडियो पे नहीं आ पाया उसके लिए आप लोगों से मैं माफी मांगता हूँ अब से आप लोगों को regular वीडियो मिलता रहेगा दोस्तों सबसे पहले एक बात का गौर करिए मेरा यह चैनल है इस चैनल पे आप थोड़ा changes आप लोगों को दिखने को मिलेगा जैसे के पहला changes है मेरा यह background यह सारे चीज मैंने सीखा है इसका training ले रहा था इसलिए थोड़ा बहुत लेट हो गया और साथी साथ आप लोगों के लिए एक नया announcement है के मैं बहुत ही जल्दी और एक नया YouTube चैनल open करने जा रहा हूँ नेक्स वीडियो पे मैं उस चैनल का जो link है वो अपने वीडियो के description box में दे दूंगा आप सब लोग उसी चैनल उस चैनल को भी subscribe करके रखिएगा और दोस्तों कुछी दिनों में हम लोगों का training भी चालू होने वाला है तो और थोड़ा सा इंटेसार आप लोगों को करना पड़ेगा उसके लिए I am extremely sorry अब दोस्तों आज मैं आप लोगों से सैंडल पर्फ्यूम का एक secret formulation के उपर discuss करूँगा दोस्तों यह जो सैंडल पर्फ्यूम है यह सैंडल पर्फ्यूम दो तरह की होते हैं कुछ सैंडल पर्फ्यूम ऐसे हैं जिसमें हम लोग अगरबत्ती dipping करते हैं करके चलाते हैं लेकर आज मैं जिस सैंडल पर्फ्यूम के formulation के उपर बात करूँगा वो सैंडल पर्फ्यूम specially suitable for धूना चंदन अगरबत्ती यह formulation से आप चंदन का पर्फ्यूम बनाके धूना चंदन अगरबत्ती में use कर सकते हैं और दोस्तों यह पर्फ्यूम आप अपने हिसाब से अपने धूना चंदन अगरबत्ती का जैसा rate मिलता है उसकी हिसाब से आप इसको up and down कर सकते हैं इसके costing को यह इस formulation का सबसे बड़ा facility है दोस्तों मार्केट में धूना अगरबत्ती और धूना चंदन अगरबत्ती का बहुत त्रिमा डिमांड है लेकिन कभी कबाद आप लोगों को कुछ problem का सामना करना पड़ता है कैसा problem जैसे के मान लीजिए आप market से धूना खरीद रहे हैं धूना का जो दाम है उसमें उठाओ उचराओ लगा रहता है कभी कबाद जिस quality का धूना आप खरीद रहे हो market से उस quality का धूना आपको अगले बार नहीं मिला या मिला भी तो उसका दाम बर गया इस हालत में यह जो problem है इसके बारे में बहुत सरे लोगों ने मुझसे सिकर किया है तो उसी लिए आज मैं यह formulation आप लोगों को दे रहा हूँ दोस्तो इस formulation से हम लोग एक sandal base बनाईगे इसके लिए सबसे पहला जो ingredient हमको लगेगा वो है sandala और sandala जो हम use करेंगे जहां पे वो हम लोग सस्ते के cheap rate का sandala यानि के sandala चायना का इस्तेबाल करेंगे आपने माल लीजिए और दोस्तो यह जो formulation है यह तो मैं आपने हिसाब से बता रहा हूँ आपको लेकिन आप इसमें addition, alteration भी कर सकते हैं जैसे आपके मर्जी चाहें आपके costing के हिसाब से जही आप लोगो सीखना है तो दोस्तो सबसे पहला जो ingredient है वो हम लोग use करेंगे sandala चायना नेक्स्ट इंग्रेडियेंट मान लीजिए sandala चायना हमने ले लिया है दोसो पचास ग्राम अब इसके साथ हम लोग add करेंगे green acetate sandala चायना आपको 900 सारे 900 रुपए के अंदर में मिल जाएगा अब यह जो sandala चायना है इसके साथ हम लोग add करेंगे green acetate कितना add करेंगे approximate 150 ग्राम 250 ग्राम sandala चायना ले लिया उसके बाद 1500 ग्राम यानिके 150 ग्राम green acetate ले लिया तो कितना हो गया आपका 200 250 250 250 400 ग्राम यह जो green acetate है यह add करने के बाद ही आप लोगों को जो sandala चायना का जो खुश्बू है ठीक है वो थोड़ा सा तुलसी टाइप में convert हो जाएगा तुलसी और कपूर का जो मिश्ण होता है इस टाइप पे आ जाएगा अब लेकिन यह जो खुश्बू होगा ना बहुत ही करक्टाइप का होगा और दोस्तों जहां पे sandala चायना जो 900 900 ग्राम आता है उसके साथ यह जो green acetate आप लोग मिलाएंगे green acetate का दाम भी market में कम है 400 4500 रुपए में आपको green acetate मिल जाएगा तो इससे क्या हुआ जो 900 रुपए का sandala चायना है उसका दाम थोड़ा सा कम हो गया green acetate आप करने से ठीक है मतलब आपका पर्फ्यूम का दाम सारे 900 रुपए से नीचे आ गया नेक्स्ट आइटेम हम जो हम लोग जो add करेंगे वो है ember fluor हम लोग ember fluor या iosui super भी यूज़ कर सकते लेकर iosui super जो iff company का आता है उसका दाम थोड़ा सा ज्यादा है इसलिए हम सस्ते में 700 800 रुपए में आप लोग को ember fluor मिल जाएगा marketing में थोड़ा सा ember fluor इसके साथ add करिए कितना add करेंगे ठीक है 1500 ग्राम green acetate add किया उसका खुझवू बहुत ही करक होता है ठीक है तो चलो भाई आम लोग ember fluor add कर लेते हैं 1500 ग्राम इससे क्या होगा वो जो आपका green acetate है उसका जो करक पन है वो थोड़ा reduce हो जाएगा पर्फ्यूम पे थोड़ा सा मिठा सा जाएगा हो गया नेक्स्ट हम लोग एक costly item add करेंगे यह add करना बहुत ही जरूरी है यह हम लोग add करेंगे लगभग 50 का और यह आप लोग का जो sandal है उसके उसमें थोड़ा सा spreading power लाएगा वो है आपका trim ball trim ball एक chemical आता है यह थोड़ा महेंगा है यह हम लोग लगभग 50 ग्राम इसमें add कर देंगे trim ball trim ball के बाद हम यह भी थोड़ा को है trim ball मोटा मोटी approximately आपका साथ हजार साथ हजार रुपया किलो आता है यह हम लोग 50 ग्राम add करेंगे nextly हम इस पर add करेंगे आपका back down all आपका जो sandala है sandala चायना उसको थोड़ा support देगा back down all हम लोग 100 ग्राम यूज़ कर लें back down all भी तोड़ा कोस्ती है यह 44,000 रुपया किलो में आ जाता है यह हम 100 ग्राम यूज़ करते है तो अभी यह total mission बन गया इस mission पे हम लोग अभी और एक चीज़ add करेंगे जो आपका perfume पे बहुत ही मिठास लाएगा वो है linalool लिला लूल मैंने देखा है कि सैंडल में बहुत ही अच्छा काम करता है तो पहले तो हमने एट किया सैंडला चायना फिर ग्रीन एसिटेट फिर आपका एमबर फ्लियूर नेक्स्ट आइटेम आगिया हमारा ट्रीमबॉल फिर बैक्डानॉल ट्रीमबॉल हमने 50 ग्राम add किया है बैक्डानॉल हमने use किया है 100 ग्राम ठीक है तो हमारा ये टोटाल जो हुआ इसके बाद हम इसमे एट कर देते हैं linalool linalool हम लोग इसमे एप्रोक्सिमेट कितना हमाल लीजिए हम इसमे 170 ग्राम से लेके 200 ग्राम 200 ग्राम linalool एड़ कर देते हैं ठीक है तो ये आपका टूटाल कम्बिनिशन बन गया और लास्ट में लास्ट में एक किलो का पर्फ्यूम का कम्बिनेशन आपको लाना है तो इसमें आपका जो भी कम है एक किलो से उतना परिमाद आप लोग जहांपे एड़ कर दीजिए बेंजाइल बेंजोएट और लास्ट में आप लोग ये जो टोटाल मिश्ण है इसमें और दो चीज़ का इस्तिमाल करिए पहला चीज़ है आपका टोनालाइट टोनालाइट आप इस एक किलो के पर्फ्यूम पे यूज़ कर लीज़िए पंदरा ग्राम पंदरा ग्राम शर 10 ग्राम टोनल आई व्यूस करिए 10 ग्राम मास्क एम्बरेट डाल दीजिए और लास्ट में इसको एक फिनिशिंग देने के लिए 15 ड्रॉप 15 ड्रॉप आप लोग इसमें डाल दीजिए LDI-C12 लॉरिक LDI-C12 लॉरिक का अप्लिकेशन 15 ड्रॉप इसमें डाल दीजिए अब यह जो टोटार मिस्टन हो गिया इसमें आप लोग थोड़ा समाल दीजिए 500 ग्राम या 700 ग्राम आप लोग DEP एड़ कर दीजिए यह DEP एड़ करने का करण यह है कि इसमें हम लोग जो टोनलाइट का इस्तमाल कर रहे हैं टोनलाइट को डाइलूट होने में थोड़ा बहुत टाइम लगता है तो थोड़ा सा DEP आपको मिलाना ही परेगा क्योंगि यह जो परफ्यूम बनेगा यह परफ्यूम का थिकनेस ज्यादा रहेगा तो उसको थोड़ा सा थिकनेस को कम करने के लिए इसको थोड़ा पतला बना ले के लिए हम लोग थोड़ा सा DEP भी एड़ कर सकते इसका आपका कोस्टिंग भी खड़ जाएगा और यह जो परफ्यूम का मिश्चन आपका बना यह मोटा मोटी आपका मेरे हिसाब से 700 से 800 रुपय के अंदर में यह परफ्यूम बन जाएगा यह 700 से 800 रुपया वाला जो परफ्यूम है यह परफ्यूम आप लोग धुना चंदन अगरबत्ती में यूज़ कर सकते हैं कितना परिमान यूज़ करेंगे इसको आप 60 to 70 ग्राम आप 1 किलो धुना चंदन अगरबत्ती के मसाले में डाल सकते हैं अब बात यह आता है कि इसको हम लोग कैसे एड़ करें जहां पर हमको दो चीज़ का ख्याल रखना होगा पहला चीज़ कि हमारा अगरबत्ती धुना चंदन अगरबत्ती दूसरों से अलग हो क्वालिटी में अच्छे हो साथी साथ हमारा अगरबत्ती का काउंटिंग अच्छा हो और इसका कोस्टिंग भी कम हो तो इसके लिए हम इस परफ्यूम को जब अपलाई करेंगे तो हम एक दूसरे प्रोसेस का यूज करेंगे कैसा प्रोसेस हम लोग जहां पे बिना धूना के ही धूना चंद नगरबत्ती बनाने का खोशिश करेंगे क्योंको धूना हर टाइम अबेले में नहीं होता है तो हम लोग क्या करेंगे एक छोटा सा बाउल लेंगे पहले उस बाउल पे हम 50 ग्राम मैं एक किलो के हिसाब से बता रहा हूँ आपको 50 ग्राम आप गुर लीड़ीए गुर यानिके जागरी ये जागरी आपको 30 या 40 रुपिया किलो में मिल जाएगा फिर आप उसमें 30 ग्राम रंजन डाल दीजिए रंजन यानिकी रजन उस पे रजन आपको 800-900 रुपिया में मिल जाएगा 30 ग्राम आप डाल दीजिए उसमें नेक्स्ट आप उसमें रजन रंजन आपको मोटा-mोटा नबए रुपिया किलो में मिल जाएगा 90 रुपिय किलो तो वो आप 30 ग्राम डाल दीजिए रंजन डालने के बाद आप इस मिस्टन पे डालीये थोड़ा सा ओली बनाम ओली बनाम आप इसमें डाल दीजिए 20 ग्राम 20 या 25 ग्राम डाल दीजिए इस पे थोड़ा सा पानी डाल दीजिए पांच ग्राम वैनिलिन पाउडर पांच ग्राम कुमारिन पाउडर और पांच ग्राम यस्पीन पाउडर भी इस पे डाल दीजिए डाल कि इसको गरम करिए गरम करके जो लेई बनता है वो आपके मसाले पे मिलाईए और हमारा ये जो पर्फ्यूम बना इस पर्फ्यूम को 60 या 70 ग्राम इसमें डाल दीजी और परिमान की हिसाब से पानी डालके मसाला को बनाके मशीन पे चलाईए ये आपका एक सस्ते का धूना चंदन अगरबत्ती भी बन जाएगा इसका काउंटिंग भी ज्यादा होगा मार्केट में अगर धूना नहीं मिला बहुत चगे पे धूना नहीं मिलता है तो भी ये आपका बहुती अच्छे क्वालिटी का धूना चंदन अगरबत्ती बनने का लाएग होगा ये फॉर्मूला तो अगर इस फॉर्मूला को आपको अच्छा लगा हो तो फ्रीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए आगे से और भी नएने फॉर्मूलेशन हम ला रहे हैं अभी फिर से मैंने वीडियो करना चालू कर दिया है आगे जाके और भी बहुत अच्छे क्वालिटी के वीडियो इंट्रेस्टिंग वीडियो आपके सामने लाएंगे और साती सात हम एक नया चैनल खोलने वाले हैं जब भी हम खोलेंगे इस चैनल के वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर हम दे देंगे